नमस्कार, मैं Dr Shalini Pandey, मैं Senior Consultant हूँ pediatrics में Batra hospital and medical research centre में। आज हम बात कर दें करेंगे कि बच्चों का स्पेशली जो नवजात शिशु हैं या छः महीने तक के बच्चे हैं या कोई ऐसा शिशु जिसकी पहली सर्दी है, तो ऐसे में क्या-क्या इन बच्चों का ध्यान रखना है। जब सर्दियां आती हैं तो बच्चों के थोड़ा सा ज़्यादा खास ध्यान रखने पड़ते हैं, तो कैसे ध्यान रखना है, किन-किन चीज़ों का ध्यान रखना है, आज हम इसी पे बात चर्चा करते हैं। देखिए, सबसे पहले जो सबसे बड़ा कन्फ्यूजन है वो ये है कि बच्चों को कितने कपड़े पहनाने हैं। जब भी पेरेंट्स, अ, कोई भी छोटा बच्चा होता है तो कोई एक लेयर पहनाता है, उसके बाद कोई दूसरा आता है उसको दूसरी लेयर पहना देता है, तीसरा पहनाते जाते हैं, फिर उसके ऊपर कंबल उड़ा देते हैं, कंबल के ऊपर से लोग रजाइयों का एक वो लेकर के चलते हैं जो कैरी बैग टाइप का होता है, उसको उड़ा देते हैं। तो as a, as a result बच्चा जो है पाँच पाँच छः छः लेयर्स पहन करके डॉक्टर के पास तक पहुंचता है। इतना सारा ओढ़ाने के बाद बच्चों को बहुत दिक्कत हो सकती है। अगर आप पेरेंट्स हमसे पूछते हैं कि ज़्यादा कपड़े पहना दिए तो क्या दिक्कत हो जाएगी, बच्चे को थोड़ा सा गर्म हो जाएगा बच्चा, ऐसा नहीं है। अगर आप बच्चे को ज़्यादा कपड़े पहनाएंगे तो दो तीन समस्याएं बच्चे को होंगी। एक तो बच्चा अनकंफर्टेबल होकर के बार बार रोएगा और आपको समझ में नहीं आएगा कि बच्चा क्यों रो रहा है, तो कभी आप दूध पिलाएंगे, कभी आप डायपर चेक करेंगे, तो ये समस्या एक बच्चे के साथ आएगी। दूसरी चीज़, बच्चे के डिहाइड्रेशन के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। जब आप ज़्यादा कपड़ा पहनाते हैं तो बच्चों को बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है। इनका जो मेटाबॉलिक रेट होता है वो हमारे आप से कहीं ज़्यादा होता है। इनका हार्ट एक मिनट में 130-140 बार धड़कता है, हमारा हार्ट जो है 70-80 बार धड़कता है, तो ऑलमोस्ट डबल इनका जो है वो मेटाबॉलिक रेट होता है हमारे से। इनको हर दो-दो घंटे में खाना पचा करके नेक्स्ट फीड के लिए रेडी होना होता है, जबकि हम लोग हर 4 से 6 घंटे, कभी-कभी 8 घंटे के बाद भी, जैसे रात का समय है तो नाश्ता करने के लिए हम बारह-बारह घंटे का भी ब्रेक लेते हैं, लेकिन बच्चे दिन भर भी दूध पीते हैं, रात भर भी दूध पीते हैं, तो इसलिए इनकी जो बॉडी की नीड्स होती हैं वो बिल्कुल अलग होती हैं एडल्ट से। ये कोई ऐसा नहीं है कि ये कोई मिनी एडल्ट्स हैं, ये इनकी बॉडी की फिजियोलॉजी बिल्कुल डिफरेंट है। तो हमको ये जब भी हम बच्चे को कपड़े पहनाएं तो हम इस चीज़ को समझ के चलें कि बच्चा जो है वो बड़े की तरह एक छोटा, उसका छोटी फॉर्म नहीं है, वो एक अलग इंडिविजुअल है और उसे हमें समझने की ज़रूरत है। तो आप जब भी बच्चे को कपड़े पहनाएं तो आप देखेंगे कि आपके बच्चे को पसीना बहुत आता होगा। पसीना सबसे बड़ा जो कारण है पसीने का वो यही हाई मेटाबॉलिक रेट है। तो ये आपका सबसे बड़ा गाइड है कि आपको कितने कपड़े किस समय पहनाने हैं। यूजुअली हमारे देश में जो सर्दी पड़ती है उसमें दिन के समय और रात के समय के टेम्परेचर में 4 से 6 डिग्री का फ़र्क होता है, लेकिन जो कपड़े रात में बच्चे को पहना दिए जाते हैं वो दिन भर ऐसे ही चलते रहते हैं। दिन में आपने बच्चों के कपड़े ज़रूर खोलने हैं और आपने कपड़े पहनाने के समय इस बात का ध्यान रखना है कि बच्चे को पसीना तो नहीं आ रहा, उसके बाल तो नहीं भीग जा रहे हैं पसीने से।
अगर बच्चे को पसीना आएगा तो फिर उसके सारे कपड़े भीग जाएंगे, जो अंदर के कपड़े हैं वो गीले हो जाएंगे और जैसे हम आप भीगे कपड़े पहने तो हमें तुरंत ठंड लग सकती है, तो वही समस्या बच्चों के साथ आती है। तो कहाँ तो पेरेंट्स बच्चे को ठंड से बचाने की कोशिश कर रहे हैं और कहाँ ज़रूरत से ज़्यादा कपड़े पहना करके अगर उन्हें पसीना आया तो भीगे कपड़े पहने हुए बच्चे को तुरंत ठंड लगेगी और बच्चों का ज़ुकाम और खांसी पूरी पूरी सर्दी ठीक ही नहीं होता और इनफैक्ट कभी-कभी बच्चों को निमोनिया भी बन जाता है। उसका सबसे बड़ा कारण यही हमारे देश में है कि हमारे देश में कोई क्लियर गाइडलाइन नहीं है और पेरेंट्स डर के मारे बच्चों को कपड़े पे कपड़े पे कपड़े पहनाते ही रहते हैं। तीसरी चीज़, बच्चे के लिए छोटे-छोटे कंबल मार्केट में अवेलेबल होते हैं, उसको नीचे बिछा करके बच्चे को उसके ऊपर करके एक लेयर, दूसरी लेयर, तीसरी लेयर उसको बिल्कुल ही पैक कर दिया जाता है और उसके बाद उसको कैरी करने के लिए कोई एक और इस तरह की बैग्स आते हैं जिसमें कि बच्चे को ज़िप लगा करके एकदम अंदर ढक देते हैं। एक टोपी बच्चे ने पहनी होती है, उसके ऊपर से कोई जैकेट की टोपी आ जाती है, ऊपर से कंबल की टोपी आ जाती है, तो तीन तीन चार चार टोपियां पहन के बच्चा आता है, मोज़े इतने पहने होते हैं, मिटन्स पहने होते हैं बच्चों ने। तो आप बहुत ऑब्जेक्टिवली बच्चे को कपड़े पहनाइए। सबसे ज़रूरी है बच्चे की लेयरिंग करना। जो सबसे अंदर के कपड़े होते हैं वो हमेशा सूती होने चाहिए। आप सबसे अंदर एक बनियान पहनाइए और डायपर आप बच्चे को ज़रूर पहना करके रखिए। डायपर का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि वो ठंड से बचाता है और जो बच्चे बार बार पेशाब कर रहे हैं रात भर उठ करके, वो बच्चों को फिर डिस्टर्ब नहीं होती नींद, बच्चे एक खुशनुमा बच्चे बनते हैं, बार बार रोते नहीं हैं और ठंड से भी बचते हैं। तो डायपर के ऊपर आपने पैंट पहना के रखनी है। बहुत बार पेरेंट्स हमारे पास आते हैं, एक शर्ट पहनी होती है और डायपर पहना होता है और पाँव में कोई भी पैंट इत्यादि कुछ भी नहीं पहनी होती है। तो हमेशा इन चीज़ों का ध्यान रखिए कि बच्चे को शर्ट पैंट तो इवन गर्मी का मौसम है तो भी आपने ऊपर एक टी शर्ट और नीचे एक पैंट या फुल पैंट या कुछ भी डायपर के ऊपर ज़रूर पहनाना है बच्चे को। बच्चे को जो गर्माइश मिलती है वो पहने हुए कपड़ों से मिलती है। ये कपड़े ढीले ढाले नहीं होने चाहिए। अक्सर ही पेरेंट्स बेबी गर्ल्स को लेकर के आते हैं जिन्होंने फ्रॉक पहने होते हैं। देखिए, अगर आप बच्चे को फ्रॉक पहनाएंगे तो सबसे बड़ी समस्या क्या होगी कि जब भी आप बच्चे को उठाते हैं गोदी या बच्चे अपना एक्टिवली हाथ पांव चलाते हैं तो उनके कपड़े धीरे धीरे ऊपर चढ़ते चले जाते हैं और पेट खुल जाता है और वहाँ से ठंड घुसती है छाती की तरफ और बच्चे को तुरंत ठंड लग जाती है। तो ये फ्रॉक इत्यादि बच्चों के लिए बिल्कुल नहीं खरीदिए। आपने कपड़े कैसे खरीदने हैं? आपने सबसे अंदर एक सूती बनियान या कोई फुल टी शर्ट आपने खरीदनी है, उसके ऊपर आप कोई स्वेटर इत्यादि पहना सकते हैं, जो भी ऊन का या फिर आप कोई सिंथेटिक चीज़ पहना रहे हैं तो आपने वो चीज़ हमेशा एक अंदर कॉटन की लेयर के बाद ही पहनानी है। जो बच्चों के कपड़े ऐसे आते हैं जिनमें आगे बटन होता है, उसमें ये ध्यान रखें कि वो गर्दन के पास अच्छे से बंद हो, ऐसा ना हो कि उसका बहुत डीप नेक हो या आपने बड़ा ले लिया है तो वो नीचे जा कर के इतनी दूर पे बटन आ रही है, इससे भी ठंड के चांसेस होते हैं। अगर ऐसा आपको लगता है कि आपको बड़ा लेना है लेकिन उसका नेक बड़ा है तो आप ऊपर एक बटन उसमें एक्स्ट्रा खुद से जोड़ करके लगा सकते हैं। ये हमेशा ये कहा जाता है कि बच्चों के कपड़े हमेशा बड़े लेने चाहिए। इसके पीछे ये नहीं है कि बच्चे जल्दी बड़े होंगे तो आपका पैसा बच जाएगा। इसके पीछे ये रीज़न होता है कि कपड़े हमेशा एक दूसरे में खोस के अंदर पहनाए जाते हैं। तो आपने जैसे शर्ट पहनाई है तो शर्ट को आप अंदर पैंट की इलास्टिक के अंदर खोस करके उसको पहनाइए, ताकि गोदी लेने से और बच्चे के एक्टिव होने से वो शर्ट ऊपर ना चढ़े और उसका पेट और छाती खुल ना जाए और उसे ठंड ना लगे। तो आपने अंदर का जो भी कपड़ा पहनाना है उसे एकदम टाइट पैक करके इलास्टिक के अंदर उसको पैक करके आपने पहनाना है। और फिर उसके बाद आप कोई दूसरी लेयर पहनाइए, फिर आप तीसरी लेयर पहनाइए, और या फिर आप बच्चे को किसी चीज़ में लपेटना चाहते हैं तो लपेटें, ताकि जब दिन के समय आप बच्चे को थोड़ा सा गर्म हो गया है तो आप एक आध लेयर हटा लें। अगर शाम के समय आपको ठंड लग रही है, बच्चे को ऐसा लगता है, तो आप उसको वापस ढक सकते हैं। अब कितने कपड़े पहनाने हैं, देखिए जो रूल है वो ये कहा जाता है कि माँ और बाप जितने कपड़े पहन रहे हैं उससे एक लेयर एक्स्ट्रा आपने बच्चे को पहनानी है। और ये वाली लेयर का आपने ध्यान रखना है कि आपने बच्चे को एक लेयर जो एक्स्ट्रा पहनाई है वो कंबल इंक्लूडेड होनी चाहिए। तो आप जिस कंबल में बच्चे को लपेट रहे हैं या जिस कैरी बैग में बच्चे को लपेट रहे हैं उसको भी आपने टेक इन टू अकाउंट करना है। अगर आपने दो लेयर्स या तीन लेयर्स पहनी है तो वो तीसरी लेयर बच्चे की कंबल की होनी चाहिए। तो ये चीज़ आप बच्चे के खास ध्यान रखिए, नहीं तो बच्चे के कपड़े भीग जाएंगे, बच्चे को ठंड लगेगी और फिर बच्चे को खांसी जुकाम और निमोनिया होगा। तो आप सर्दियों में कपड़े किस तरह से पहना रहे हैं इस बात का आप खास ध्यान रखें। बच्चों के मिटन्स आते हैं जिससे कि बच्चे का हाथ भी बंद रहता है, आप वो पहना सकते हैं। टोपियाँ, बच्चों का सर का जो सरफेस एरिया है वो बहुत बड़ा होता है, यहाँ से बच्चे को काफ़ी पसीना भी निकलता है। सर्दी और गर्मी बच्चे को सर से ज़्यादा लगती है, तो इसलिए आप सर को हमेशा ढक करके रखें। गर्मियों के मौसम में आप एक पतली सूती सी टोपी पहना करके रखें और सर्दियों के मौसम में उस टोपी के ऊपर आप कोई ऊनी टोपी पहना सकते हैं या कोई जैकेट वगैरह आप हुडी टाइप का ले सकते हैं जिसमें हुड होता है और उसमें आप बच्चे को रख सकते हैं, या फिर बहुत सारे कंबल भी आते हैं जिनमें ऊपर हुड अलग से बना होता है। तो अंदर जो सबसे इनर मोस्ट लेयर है वो आ, सूती लेयर होनी चाहिए, तभी बच्चे जो है वो ठंड से प्रोटेक्टेड रहेंगे। इसके अलावा ठंड में आपको आपने कपड़े तो पहना दिए, आपने डायपर का इस्तेमाल ज़रूर करना है। तीसरी चीज़, आप हीटर्स का जो भी इस्तेमाल करते हैं इस बात का आप ध्यान रखें कि हीटर जो है वो ऑयल हीटर्स ही अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो वो करें। ब्लोअर और ये जो हेलोजन के हीटर्स होते हैं, जो कॉयल वाले हीटर्स होते हैं, ये बहुत देर तक आप कमरे में ब्लोअर्स तो आप बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें, और जो कॉयल वाले हीटर्स हैं उनके सामने आप कोई पानी का बड़ा बर्तन रखें जिससे कि कमरे के अंदर ह्यूमिडिटी या आर्द्रता जो है वो मेंटेन रहे। जब भी आप कमरे में हीटर्स का इस्तेमाल करें तो कोई एक आध खिड़की थोड़ी बहुत बीच बीच में खोल के रखा करें, ताकि क्योंकि कमरे में जब भी हीटर्स वगैरह जलते हैं तो ऑक्सीजन की भी कमी होती है और ह्यूमिडिटी की भी कमी हो जाती है, क्योंकि ये जलते हैं। तो जब भी कोई चीज़ जलती है तो उसे ऑक्सीजन चाहिए होता है, तो उस ऑक्सीजन की कमी को पूरा करने के लिए आपने कमरे के एक आध छोटी खिड़की हल्की सी खोल के रखनी है या दरवाज़ा थोड़ा सा खोल के रखना है।
इसके अलावा अगर बच्चा हीटर के कमरे में है तो आप उसको एक बार ठंडे कमरे में ले जा रहे हैं, फिर वापस आप हीटर के कमरे में ले जा रहे हैं। इस तरह से बार बार सडन जो चेंज कर रहे हैं आप टेम्परेचर का, ये आपको बिल्कुल नहीं करना है। इसके बाद पेरेंट्स हमसे पूछते हैं कि सर्दियों में बच्चे को कितनी बार नहलाएं, कब कब नहलाना चाहिए। देखिए, ये बच्चे के ऊपर है। अगर आपका बच्चा नहाना एंजॉय करता है, वो बहुत ज़्यादा रोता चिल्लाता नहीं है, उसे पसंद है नहाना, तो आप सारी प्रिकॉशंस लेकर के बच्चे को नहला सकते हैं। बच्चे को हमेशा बंद कमरे में ही नहलाना चाहिए, बाथरूम के अंदर ही नहलाना चाहिए। आप बाहर खुले में धूप में इसमें नहीं नहलाएं। अगर आप अपने बेडरूम में एक टब में नहलाना चाहते हैं तो वहाँ भी नहला सकते हैं, पर आप इस बात का ध्यान रखें कि जब आप बच्चे को नहलाने के लिए बाथरूम में ले जा रहे हैं तो आप कमरे को ऑलरेडी थोड़ा सा गर्म कर दें, किसी हीटर वगैरह या कुछ ऐसा जला करके, जब ज़्यादा सर्दी पड़ती है तो। और उसका बेड भी आप रेडी रखें। और जब आप बच्चे को नहला करके लेके आएँ तो गीली तौलिया में लपेट करके आपको उसको नहीं रखना है। आपने जैसे ही बच्चे को नहला लिया उसके बाद आपने वो गीली तौलिया से उसको पोंछ करके सूखी तौलिया में लपेटना है, एक लेयर दो लेयर लपेट करके उसको। अक्सर ही बच्चों को फीड का मन करता है नहाने के बाद, तो फीड कराने के बाद ही आप उसके कपड़े बदलें, इस बात का आपको ध्यान रखना है। सर्दियों में एक बहुत ज़रूरी है मालिश। पेरेंट्स हमसे पूछते हैं कि सर्दियों में मालिश करनी चाहिए, कौन से तेल से करनी चाहिए, कितनी बार करनी चाहिए। देखिए, अगर बच्चा एंजॉय करता है तो आप कितनी बार भी मालिश कर सकते हैं, लेकिन जब भी आप मालिश करेंगे आपको इस बात का ध्यान रखना है कि उस तेल को आपको शरीर के ऊपर छोड़ना नहीं है। तो आप कोई गीला गुनगुना कपड़े में ऐसे वो करके आप उसके थोड़े बहुत पोंछ दें, तो ऑयल शरीर के ऊपर लगा हुआ नहीं छोड़ना है। मालिश आप कितनी बार भी कर सकते हैं, ये बच्चों के स्किन के लिए अच्छा होता है, लेकिन उसके बाद उसको गीला करके आपने पोंछना है। लेकिन अगर जो अगर आप शाम को या ठंड में मालिश कर रहे हैं जिस समय सूरज नहीं निकला है, तो आप कपड़ों के अंदर अंदर बिना कपड़ों को हटाए आप मालिश करिए। आपको बहुत ज़्यादा एरिया एक्सपोज नहीं करना है, नहीं तो मालिश से आपको खतरा बन सकता है। इस बात का आप खास ध्यान रखें कि मालिश करते समय भी आप बच्चे के कपड़े ना उतारें, हल्के हल्के से, जैसे पैंट ऊपर कर दी उसके बाद उतनी दूर मालिश कर दी, शर्ट की बाहें ऊपर कर दी उतनी दूर मालिश कर दी, सर की हल्की हल्की मालिश कर दी, पीठ की और पेट की कपड़ों के अंदर से मालिश कर दी। तो इस तरह से आप मालिश कर सकते हैं। आप तेल कौन सा यूज़ करना है, देखिए आप दो तरह के तेल होते हैं, एक हल्के तेल होते हैं लाइट, जिनको आप हाथ के अंदर रखें तो वो चिपचिपे नहीं होते। एक गाढ़े तेल होते हैं, जैसे सरसों का तेल है, आमंड ऑयल है, घी है, ऑलिव ऑयल है, तो जैतून का तेल जिसको कहते हैं। तो ये सारे जो तेल हैं ये गाढ़े तेल हैं, ये आप सर्दियों में आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं। कोकोनट ऑयल है, आप सर्दियों में आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं, जो गाढ़े तेल है। गर्मियों में आपको हमेशा लाइट ऑयल्स ही यूज़ करने पड़ेंगे। तो बहुत सारे जैसे आमंड ऑयल का एक लाइट वर्जन आता है, ये आप गर्मियों में इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह से जितने बेबी ऑयल्स आते हैं वो बहुत लाइट होते हैं, तो वो आप गर्मियों में इस्तेमाल कर सकते हैं। ऑयल से बहुत ज़्यादा मतलब नहीं होता, पेरेंट्स को मैं श्योर करना चाहती हूँ। हमसे हमेशा पूछते हैं पेरेंट्स कि कौन सा ऑयल, कौन सा ऑयल, तो ऑयल मैटर नहीं करता। जो मसाज की टेक्निक है, जो स्ट्रेचिंग की टेक्निक है, वो इम्पॉर्टेंट होती है। ऑयल जो है वो सिर्फ एक व्हीकल है ताकि आपका हाथ बॉडी के ऊपर अच्छे से फिसले। तो आपने ऑयल से टेंशन नहीं लेनी है। आप कोई भी ऑयल जो आपके घर में अवेलेबल है, जो सस्ता ऑयल है, अगर आप उससे मालिश करना चाहते हैं, घर का निकाला हुआ ऑयल है, आप उससे मालिश करना चाहते हैं तो बिल्कुल करिए। जो मसाज की टेक्निक है वो इम्पॉर्टेंट होती है और जो स्ट्रेचिंग की टेक्निक है वो इम्पॉर्टेंट होती है। तेल कभी भी इम्पॉर्टेंट नहीं होता। इंडियन एकेडमी ऑफ Pediatrics भी रिकमेंड करती है कि कोई भी ऑयल आदमी यूज़ कर सकते हैं अपने बच्चे के ऊपर, लेकिन उनकी ये भी कहना है कि हाँ, कोकोनट ऑयल के कुछ बेनिफिशियल इफेक्ट्स देखे गए हैं। तो आइए आपकी मर्ज़ी पे आप कौन सा तेल का इस्तेमाल करना चाहते हैं। इसके बाद जब भी आप नहला दें बच्चों को, उसके बाद शरीर की मॉइस्चराइजेशन बहुत ज़रूरी है, तो कोई भी बेबी मॉइस्चराइज़र्स आप यूज़ कर सकते हैं। तो सर्दियों में आप अपने बच्चे का ध्यान रखें, अपने भी स्वस्थ रहें और बच्चे को भी स्वस्थ रखें। आशा है आपको ये जानकारी पसंद आएगी। अगर आपको इससे रिलेटेड कुछ और सवाल हैं तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप मेरे से पूछ सकते हैं। इसके अलावा मैं अपने क्लिनिक का एड्रेस भी शेयर कर रही हूँ। आप शाम को साढ़े पाँच से साढ़े सात क्लिनिक विज़िट कर सकते हैं और मेरे को वीडियो कॉल से भी संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार।